तो जैसा कि हम लोग लास्ट पार्ट में कैसे Discount निकाला जाता है, कितना Discount का अर्थ क्या होता है वो समझे हैं। इस पार्ट में हम लोग क्वेश्चंस उसका देखेंगे। तो यहाँ पे कुछ हम लोग बेसिक क्वेश्चंस उठाएंगे, बेसिक मतलब ठीक ठाक क्वेश्चन ही रहेंगे, और फिर उसके आगे इसी तरह से पार्ट वाइज हम लोग एक एक करके क्वेश्चंस लेते जाएंगे। अच्छा, और एक और बात, हम लोग का Profit and Loss से संबंधित अगर कुछ और क्वेश्चंस आपके फंसते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि ये संपूर्ण क्लास खत्म हो गया है, अभी भी क्लास है, अभी हम लोग को मिक्सअप क्वेश्चंस करने हैं और वो भी अभी बाकी हैं, ठीक है। तो इसलिए निश्चिंत रहिए और हम लोग सभी करने वाले हैं। तो चलिए, ये वाला इजी वाला टॉपिक था तो इसलिए इसको पहले मैंने उठा लिया ताकि ये कवर हो जाए आपका। अब ध्यान दीजिए, क्वेश्चन क्या है, किसी शोरूम में एक वस्तु का सूची मूल्य दो हजार रुपये है तथा वह बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत के दो क्रमिक बट्टों पर बेची जाती है, उसका शुद्ध विक्रय मूल्य होगा। इससे पहले कि, अ, लास्ट में मैंने तीन सवाल जो दिया था तो उसका जवाब जैसे ही आप दे रहे हैं इस वीडियो, ये चूंकि ये वीडियो पहले ही बन रहा है तो इसके अगले वाले वीडियो में मैं उसका बता दूंगा कि किसका किसका सही हुआ है, ठीक है। जो लोग भी बनाए होंगे, अगर पूरा वीडियो देखे होंगे और पीछे वाला वीडियो में क्या तीन सवाल आप बनाए होंगे तो उसका जवाब मैं अगले वीडियो में बता दूंगा कि कौन कौन सही बताया था, ठीक है। चलिए अब ये समझते हैं हम लोग, इस क्वेश्चन को देखते हैं। लगता है पहले थोड़ा सा मैंने पहले एक बड़ा क्वेश्चन है, अच्छा इसके बाद, अ, थोड़ा सा छोटा कर दिया जाएगा, कोई बात नहीं, लेकिन बहुत आसान है, इस बड़ा देखकर घबराना नहीं है। मैं इस क्वेश्चन को आपको एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तरीके से बनाना बताऊंगा। तीन क्या, अगर आप कहेंगे तो चार तरीके से बता दिया जाएगा। तो मतलब अर्थ कहने का मतलब मेन रूप से तीन ही है, वो चौथा तो उसी का एक निकला हुआ पार्ट है, और उसमें भी अगर आइए तो सिर्फ दो ही मेन कहा जाए, बाकी दोनों उसका शॉर्टकट रास्ता है। चलिए तो देखते हैं क्वेश्चन को हम लोग बनाना शुरू करते हैं। मेन मकसद क्या है आपको समझाना। तो किसी शोरूम में एक वस्तु का सूची मूल्य, सूची मूल्य कहने का अर्थ है अंकित मूल्य आसान भाषा में कहे, या फिर लिस्ट प्राइस, इंग्लिश में इसका लिस्ट प्राइस, वैसे हम लोग मार्क्ड प्राइस अंकित मूल्य के लिए, सूची मूल्य का लिस्ट प्राइस, ये भी उसी की तरह यानी एमपी की तरह ही ट्रीट हम लोग करेंगे। और इस पर दो Discount है, क्रमिक Discount, याद है ना, सक्सेसिव Discount हम लोग पढ़े हैं। तो एक तो क्लियर दिख रहा है कि फॉर्मूला के सहारे हम लोग कर सकते हैं, लेकिन पहले आइए मेथड वाइज हम लोग एक एक करके। तो सबसे पहले यहाँ पे दिख ही रहा होगा, ओके, यहाँ पे सबसे पहले मैं फर्स्ट मेथड आपको बता देता हूँ। ये फर्स्ट मेथड हम लोग कर लेते हैं, ये सबसे नॉर्मल वाला, और जो आप Profit and Loss में पढ़े उस वाले मेथड से पहले करते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। दो हजार रुपये है, ओके, कितना है तो दो हजार रुपये, ठीक है, ये दो हजार रुपया है, ठीक है। इसको एक बार बीस प्रतिशत का छूट मिल रहा है और एक बार दस प्रतिशत का। हम लोग क्या पढ़ते थे उसमें बीस प्रतिशत की हानि हो रही है, तो क्या करते थे हम लोग सौ माइनस बीस करके अस्सी परसेंट निकाल देते थे, यानी अस्सी बट्टा सौ।
दस प्रतिशत की हानि हो रही, क्या करते, फिर उसका दस परसेंट निकाल दे रहे थे। तो यहाँ पे अगर आप समझेंगे दो हजार का बीस परसेंट क्या हो जाएगा, यानी कि बीस परसेंट लॉस Discount मतलब क्या हो गया एट्टी परसेंट, यानी कि अस्सी बट्टा सौ लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। और जितना रिजल्ट आएगा उसका फिर दस परसेंट निकालना होता है, ये सक्सेसिव Discount का तो यही अर्थ है ना। देखिए इसको बेहतरीन मेथड से जो बनाना है वो आगे मैं बताऊंगा। इस टाइप के एकदम छोटे क्वेश्चन हो तो आप ऐसे भी एकदम पटाख से आंसर दे सकते हैं, ठीक है। तो मैं मेथड्स बता दे रहा हूँ, लेकिन याद रखिएगा बेहतरीन मेथड तो दो ही है, या तो सीधे सक्सेसिव वाला फॉर्मूला अप्लाई कीजिए या रेशियो वाला जो है उससे। तो फिलहाल लेकिन ये भी जान लीजिए, तो बीस प्रतिशत, अब इसका दस परसेंट यानी कि नब्बे परसेंट, सौ माइनस दस नब्बे हुआ ना, तो डायरेक्ट मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ नब्बे परसेंट। अगर इसको कैलकुलेट कर दीजिए तो डायरेक्ट एक ही बार में आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे ध्यान देंगे, डबल जीरो से ये डबल जीरो कैंसिल हो गया, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल। आप इनका मल्टीप्लाई कर दीजिए, नौ अठे बहत्तर, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस और एक जीरो, एक सौ चौवालीस रुपया, यानी चौदह सौ चालीस रुपया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। कितना छोटा रहा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। बहुत सिंपल, ध्यान दीजिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। एकदम हानि वाला जो बेसिक से अगर आप वीडियो शुरू से देखते आ रहे हैं तो यहाँ पे आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। बीस प्रतिशत के Discount मतलब वहाँ पे आप हानि की तरह ट्रीट करके चलिए, जो हम लोग पहले पढ़े हैं, तो सौ में से बीस घटा देना, सौ में से दस घटा देना, वही काम यहाँ पे हुआ है, ठीक है। ये तो हो गया एक मेथड। सेकेंड मेथड देखिए, अगला मेथड, अगला मेथड हम लोग इसको सक्सेसिव फॉर्मूला से, इसमें क्या था कि जैसे 20 प्रतिशत है और 10 प्रतिशत है, तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, फॉर्मूला ऐड करते हैं। तो 20 प्लस 10 माइनस 20 गुणे दस बटा सौ, ये तो पीछे भी मैंने समझाया था लास्ट पार्ट में। यहाँ पे अगर आप ध्यान दें, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो कितना होगा बीस दस तीस माइनस दो बराबर कितना होगा अट्ठाईस, यानी अट्ठाईस परसेंट, यानी कि छूट कितना मिला उसे अट्ठाईस परसेंट। तो अब यहाँ से आपके दो रास्ते निकलते हैं, वही मैंने कहा कि इसको चाहिए तो आप फोर, चार तरीके से कर सकते हैं, मतलब इसमें से दो रास्ते आप निकाल सकते हैं। एक तो सीधे शॉर्टकट अट्ठाईस परसेंट का आपको Discount हो रहा है, क्या हो रहा है अट्ठाईस परसेंट का Discount दो हजार पे, तो यानी कि उसका विक्रय मूल्य सीधे हम चाहें तो सीधे आप कर सकते हैं ना, सौ माइनस अट्ठाईस अगर आप कर देते हैं तो दस में से आठ गया दो, नौ में सात गया दो, बहत्तर परसेंट आप सीधे निकाल देंगे तो भी हमारा आंसर आ जाएगा। एक तो ये रास्ता है, देखिए मैंने क्या कहा कि यहाँ से दो रास्ते आप निकाल सकते हैं। अभी मेन वाला अभी रेशियो मेथड हम लोग अप्लाई करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिए। एक तो सिंपल, पहले चलिए पहले सिंपल वाला आपको बता दूँ, फिर इस पे मैं आता हूँ। एक तो सिंपल आपको समझ में आ रहा होगा कि आप दो हज़ार का क्या करें, अट्ठाईस परसेंट निकाल दीजिए, सबसे बेसिक वाला बच्चा वाला मेथड, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है, अट्ठाईस परसेंट निकाल देते हो, आठ दूना सोलह और दो दूना चार एक पाँच, ये हो गया पाँच सौ साठ, ठीक है, कितना हो गया पाँच सौ साठ। अब ये क्या करें तो दो हज़ार के अमाउंट में से इसको घटा दिए, तो ये तो बहुत बेसिक वाला हो गया, ये अप्लाई हम लोग को कभी करना ही नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पे समझा देता हूँ, जीरो दस में से छः गया चार और यहाँ पे नौ में से पाँच गया चार एक, चौदह सौ चालीस रुपया देखिए ये आ गया, बिल्कुल। एक तो हो गया ये वाला जो बच्चे वाला काम है, तो लेकिन आपको क्या करना है, ये इसको भी एक में गिनती आप कर सकते थे, तो एक तो ये हो गया, इसको छोड़िए, यहाँ तक आप आइए अट्ठाईस परसेंट। और अब मैंने जो बताया इसका बेस्ट तरीका कि अट्ठाईस परसेंट का Discount मिल रहा है, यानी कि उसे पैसा कितना पेड करना है, यानी बहत्तर परसेंट, बहत्तर परसेंट पेड करना है, तो आप क्या करें सीधे दो हज़ार का बहत्तर प्रतिशत निकाल दीजिए, बात खत्म। डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस यानी चौदह सौ चालीस रुपये। देखिए तो फिर ऑप्शन यही रहा, ये बहुत बेहतरीन, ये तो फॉर्मूला से आप पटाख देना ये लें। अच्छा आपको फिर मैंने बताया था कि ये समय इतना नहीं लगेगा, आपको ये सब करने का जरूरत है क्या इतना नहीं, आपको सीधे पता है बीस से दस हमें जोड़ना है, तो बीस से दस तीस और बीस गुने दस बट्टा तो दो सौ बट्टा सौ करेंगे दो, तो तीस में से दो गया अट्ठाईस परसेंट और अट्ठाईस यानी बहत्तर परसेंट, तो यानी कि सीधे आप ये कुछ भी कैलकुलेशन नहीं करें, ये सब मन में हो जा रहा है, सीधे आप ये कर रहे हैं। जब आसान है तब, जब डिफिकल्ट होगा तो थोड़ा सामने करना होगा, पर अभी आसान है तो बात मैं कर रहा हूँ। चलिए ये तो हो गया। अब मैंने कहा कि तो एक हो गया, दो हो गया, अगर इसको आप अलग अलग दो कर लीजिए तो इसी में मान लीजिए तीन हो गया। और नेक्स्ट मेथड या मेन रूप से इसको कहा जाए तो थर्ड मेथड में कहूँ, अगर इन दोनों के हिसाब से आएगा तो फोर्थ मेथड मेथड भी कहा जा सकता है, पर थर्ड ठीक है। अब देखिए भिन्न वाला पे मैंने बताया, हालांकि ये इजी है, इस पे भिन्न को उतना लाने का जरूरत नहीं पड़ेगा, लेकिन फिर भी एक तो है बीस प्रतिशत और एक है दस। बीस प्रतिशत का अर्थ आप जानते हैं एक बट्टा पाँच, और दस प्रतिशत का भी अर्थ आप जानते हैं एक बटा दस। ये बात ध्यान रखना है, भिन्न वाला में मैंने समझाया था, उसी पे प्रैक्टिस हम लोग कर रहे हैं। एक क्वेश्चन में मैं क्यों इतना टाइम दे रहा हूँ, एक अगर ढंग से क्लियर हो जाएगा तो आगे हम लोग रफ्तार से बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हो गया भाई, यहाँ पे है एमपी ना, और यहाँ पे है क्रम में बट्टों पे बेची जाती है उसका शुद्ध विक्रय मूल्य क्या होगा, हालांकि एसपी हम लोग को बताना है। अब यहाँ पे पाँच रुपए की चीज पे एक रुपए की छूट, यहाँ Discount का बात हो रहा है तो एक बटा पाँच का अर्थ क्या हुआ, पाँच रुपए पे एक रुपए की छूट, तो पाँच पे एक रुपए की छूट होगा तो चार रुपए में मिलेगा। दस रुपए की चीज पे एक रुपए की छूट यानी दस रुपए की चीज पे एक रुपए की छूट यानी कि नौ रुपए में मिलेगा। ओके, एक बटा नौ का अर्थ ये हो गया, ठीक है। नीचे दिख भी रहा होगा आप लोग को। अब यहाँ पे ध्यान देंगे तो दो से दस कटेगा पाँच बार में, दो से चार कटेगा दो बार में, यहाँ पे पाँच पच्चीस गुना हुआ पच्चीस, यहाँ पे नौ दूना अट्ठारह, ठीक है, पच्चीस और अठारह। किसी को यहाँ पे दिख रहा है कि नहीं, मेरे अब सामने से मुझे लग रहा है कि यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा होगा, कि पता ना दिखाई दे रहा होगा तो अच्छी बात है, मैं फिर भी एक बार यहाँ पे लिख देता हूँ। मैंने वहाँ पे क्या लिखा है, एम पी एस पी, थोड़ा सा इसमें डाउट होने लगता है कि दिखाई दे रहा है कि नहीं, तो इसी बात को मैं यहाँ दे दे रहा हूँ। अगर दिखाई दे रहा होगा तो ये होगा कि दो बार लिख देना पड़ेगा, और क्या, कोई बात नहीं, जल्दी जल्दी लिख देता हूँ। दस और नौ ये यहाँ पे है।
पाँच रुपये का चीज़ एक रुपये का छूट यानी चार, पाँच रुपये की चीज़ एक रुपये की छूट यानी चार रुपये पे, और दस रुपये की छूट एक रुपये की छूट यानी नौ रुपये पे। तो मैंने क्या किया है, नीचे जो कैलकुलेशन अगर नहीं दिखाई दिया होगा तो मैं यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ कि इसको मैंने कटाया दो से पाँच में दो पच्चीस दस और दो दूना चार, यानी कॉमन वाला साइड कर दिए। अब पाँच पच्चे हो गया पच्चीस और नौ दूना हो गया अट्ठारह, ये क्या है, रेशियो है पच्चीस अनुपात अट्ठारह। अब यहाँ पे समझिए इससे क्या, तो हमें ये है सेलिंग प्राइस और ये है मार्क प्राइस। हमें क्या दिया हुआ है, मार्क प्राइस कितना दिया हुआ है, दो हज़ार। तो इसका अर्थ क्या हो गया, इसका अर्थ क्या हो गया, यहाँ पे मैं सॉल्व कर दूं यहाँ पे, ठीक है, दो हज़ार जो दिया गया है वो है आपका मार्क्ड प्राइस। तो दो हज़ार बट्टा पच्चीस और गुने हमें क्या बताना है, सेलिंग प्राइस, तो गुने अट्ठारह कर दीजिए, बात खत्म। पच्चीस से ये कितने बार में कटेगा, तो पच्चीस आठ दो से यानी कि अस्सी बार में, और अट्ठारह आठ एक सौ चौवालीस यानी चौदह सौ चालीस रुपया। इससे भी यही आंसर आपको इस वाले में थोड़ी देर के लिए लग सकता है कि सर ये वाला तो कहीं ज़्यादा टाइम नहीं ना लग रहा है, ऐसा बात नहीं है। आप जल्दी जल्दी फटाफट ये मन में जैसे सोचें इसको कर लीजिएगा, यही बाद में आपको सपोर्ट करेगा। मैं फिर बता देता हूँ, ये रेशियो मेथड ही आगे आपको हेल्प करने वाला है, तो इसको एकदम प्रैक्टिस कर लीजिए, एकदम ध्यान दे दीजिए। ओके, तो ये हुए आपके तीन तरीके, या इसको मिला के अलग अलग अगर बांटते हैं तो चार तरीके कहिए, जो आपकी मर्जी। तो इसका आप, मैं साइड हो जाता हूँ, इसका आप स्क्रीनशॉट या ले सकते हैं या लिख सकते हैं, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूँ। चलिए आप ले लिए होंगे स्क्रीनशॉट। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं वो कैसे बनेगा। तो आइए हम लोग देखते हैं इस क्वेश्चन को। एक और क्वेश्चन है हम लोग के सामने कि किसी वस्तु को उसके अंकित मूल्य पर चौदह प्रतिशत का बट्टा देकर, यानी कि फोर्टीन परसेंट का Discount देकर थ्री एटी सेवन रुपीज में, यानी कि तीन सौ सत्तासी रुपये में बेच दिया जाता है। वस्तु का अंकित मूल्य पूछ रहा है, यानी कि उसका मार्क्ड प्राइस हमसे पूछ रहा है। पीछे जो हम लोग क्वेश्चन लेते हैं उसके तुलना में ये इजी है, पर देख लीजिए पहले ही वो थोड़ा सा क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा बड़ा ले लिया था, यानी कि पहले इसे लेना था तब उसे लेना था, तो मैंने पहले ही बड़ा थोड़ा सा लिया था। देखिए कोई बात नहीं, अब यहाँ पे समझेंगे क्या है, बहुत सिंपल। जैसे Profit and Loss में शुरुआती टाइम के वीडियोज में हम लोगों ने पढ़ा था, बिल्कुल वही ध्यान दीजिए। किसी वस्तु को उसके अंकित मूल्य पर चौदह प्रतिशत का बट्टा देकर, यानी कि वहां पे जो बेचने का होता था तो उसमें हानि प्रतिशत दिया रहता था, उस तरह से कुछ सोचिए, तो चौदह प्रतिशत का Discount हुआ है, तो इसका अर्थ क्या हो गया कि सौ में से चौदह आप पहले ही माइनस कर देंगे तो यानी कि करीब छियासी परसेंट का वैल्यू दिया हुआ है आपको, कितना, three eighty seven rupees. eighty six percent का दिया हुआ है थ्री एटी सेवन रुपीज। हम लोग को क्या निकालना है, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकालना है। मैंने पहले भी बताया कि या तो आप ये डेटा लिखिए नहीं समझ में आता है तब, और अगर ये चीज़ें आपके मन में आती हैं तो ये कुछ भी नहीं लिखना है, आपको सीधे लिखना है 387 और उसके बाद ये वाला आ जाएगा सीधे। ये 387 किसका वैल्यू है, तो 86% का वैल्यू है। हमें किसका चाहिए तो 100% का, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि ये कुछ भी नहीं लिखा हुआ है तो आप यही ना सोचेंगे कि 387 किसका वैल्यू है, तो 86% का, यानी 14% Discount का वैल्यू है। कितने का चाहिए तो 100% का, तो मल्टीप्लाई कर दें। अगर इससे समझ में आता है तो 387 यहाँ पे लिखे हैं, इस 86 को नीचे लाएं और ये 100 से मल्टीप्लाई कर दें। जैसे समझ में आता है वैसे, ये मैं शुरू से बताते चल रहा हूँ आपको, जैसे समझ में आता है वैसे आप बनाइए। अब अगर आप ध्यान देंगे, दो से ये कटा, दो चौके आठ, दो तीन छः, दो से ये कटा पचास बार में, तैंतालीस से दिख रहा है शायद ये कितने बार में, नौ बार में कट रहा है, नौ तीन सत्ताईस, नौ चौका छत्तीस, दो अड़तीस, और नौ से पचास में गुना कर दिया आ गया चार सौ पचास रुपये, यानी कि ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। आपके मन में आ रहा होगा कि क्या सर हम इसको किसी दूसरे मेथड से भी इसको भी बना सकते हैं क्या, रेशियो मेथड से? हाँ बिल्कुल बना सकते हैं आप, ठीक है, बिल्कुल बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं, बहुत ध्यान से देखिए। कितना दिया, फोर्टीन परसेंट दिया है ना। अब सेकंड मेथड हम लोग देख रहे हैं, यहाँ तक का काम खत्म। सेकंड मेथड फोर्टीन परसेंट को सबसे पहले आप कितना कर सकते हैं, तो फोर्टीन परसेंट का अर्थ हो गया सेवन बाई फिफ्टी हुआ ना। वैसे आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि चौदह बटा आप सौ कीजिएगा ना, तो दो सत्ते चौदह, दो सौ पचास में तो सात बटा पचास आएगा, मैंने डायरेक्ट लिख दिया। ये क्या है, Discount का, यानी पचास रुपए की चीज पे सात रुपए का Discount. क्या हो रहा है, ये अगर मार्क प्राइस है, ये अगर सेलिंग प्राइस है, तो पचास रुपए के चीज पे सात रुपए का Discount है, तो कितना बचा, तैंतालीस रुपए। हमको दिया हुआ है कि इतना में बेच दिया, थ्री एटी सेवन में क्या हो गया है, बेच दिया गया है। किसका वैल्यू है थ्री एटी सेवन, इसका वैल्यू है। इसका अर्थ क्या हुआ कि थ्री एटी सेवन डिवाइडेड बाई क्या इसका वैल्यू था तो फोर्टी थ्री, और मल्टीप्लाइड बाई किसका, इसका निकालना है यानी कि फिफ्टी। और बात देखो तो मामला फिर यही आ गया कि तैंतालीस से ये कटा नौ बार में, फिर यहाँ पे नौ पच्चीस पैंतालीस, यानी कि चार सौ पचास रुपये इसके राइट आंसर। चाहे तो आप इस मेथड से बना लें, तो इस मेथड से बनाइएगा तो ये लिखने का कुछ जरूरत नहीं है, सीधे आप इस जगह पे आ जाइए, या फिर इस मेथड से बना ले तो ये भी लिख के समझाया ही ना गया है, आपके मन में तो चलना चाहिए कि पचास पे सात का Discount है तो सीधे three eighty seven by forty three और मल्टीप्लाई बाई फिफ्टी। लेकिन जो भी करना है बस उस पर प्रैक्टिस कीजिएगा, सभी चीज़ें बहुत जल्दी जल्दी से और बहुत आसानी से होंगी। इसका भी आप नोट डाउन कर लीजिए। आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, तो अगला क्वेश्चन जो है वो है पंद्रह परसेंट बट्टे के पश्चात किसी कमीज का मूल्य एक सौ दो रुपये है, बट्टे से पहले कमीज का मूल्य कितना है, रुपए में पूछ रहा है कि कितना है। बहुत सिंपल, अभी भी जो पीछे वाला क्वेश्चन किए हैं लोग एकदम उसी पे है। मतलब छूट देने के बाद पंद्रह प्रतिशत का जब छूट दिया गया है तब उसका दाम एक सौ दो रुपये है। अब पहले बताना है कितना है, बिल्कुल वैसे ही है। तो फिफ्टीन परसेंट छूट देने का अर्थ क्या गया, यानी कि पचासी प्रतिशत का वैल्यू कितना है, एक सौ दो रुपया। तो इस बात को मैंने आपसे कहा है हंड्रेड परसेंट का निकालना है, तो ये चीज़ें नहीं लिख के मैंने क्या कहा आपसे कि हमेशा आप क्या करो, एक सौ दो रुपये है उसे लिखिए, वो कितने का वैल्यू है, तो पंद्रह परसेंट छूट के बाद यानी कि पचासी प्रतिशत का है वैल्यू है, कितने का निकालना है, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकालना है। ओके, जो रिजल्ट आएगा वो आपका हो जाएगा आंसर। अब यहाँ पे देखें तो पाँच से कटा तो पाँच सत्रह सत्रह बार में ये कटा, पाँच से बीस बार में इधर कटा, सत्रह से यहाँ पे देखें तो छः बार में कटा और छः में बीस से गुना किए तो एक सौ बीस रुपये राइट आंसर, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो गया। ओके, इसको बारह हज़ार मत समझिएगा, यहाँ पे डेसिमल है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। एक सौ बीस रुपये आपके option C right answer. Same question को किसी भी बच्चे को मन है कि हम इसको फ्रैक्शन से करते हैं, तो बाबू आप पंद्रह प्रतिशत को जानते हैं क्या लिख सकते हैं, पंद्रह बट्टा सौ, चलिए एक बार देख लीजिए, पंद्रह बट्टा आप सौ करके आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं पाँच से ये तीन बार में कटता, पाँच से ये बीस बार में कटता, यानी कि क्या आ जाता, तीन बट्टा बीस आ जाता। हम जानते हैं बीस रुपए की चीज़ हमें तीन बीस रुपए की चीज़ पे तीन रुपये छूट है, यानी कितने मिलता, सत्रह में मिलता। ये हमारा एमपी था, ये हमारा एसपी है। हमको क्या दिया है, एक सौ दो रुपया किसका वैल्यू है, सत्रह का वैल्यू है, यानी कि एक सौ दो रुपया किसका वैल्यू है, सत्रह का दिया हुआ है। हमें किसका चाहिए, बीस का चाहिए। देखो तो बाबू बिल्कुल ऊपर वाला ही केस आ गया, सत्रह छक्के एक सौ दो, बीस छक्के एक सौ बीस रुपये राइट आंसर, यानी इस केस में भी आपका ऑप्शन सी राइट आंसर होता है। तो मुझे नहीं लगता इसमें किसी भी तरह का दिक्कत है, बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं, बहुत आसान है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। तो ये हम लोग ये क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है बारह परसेंट और पाँच परसेंट के क्रमिक बट्टा यानी कि सक्सेसिव Discount के बाद एक वस्तु दो सौ नौ रुपये में बेची गई, यानी कि उसका सेलिंग प्राइस दिया है दो सौ नौ रुपया। तो वस्तु का मूल्य क्या था, उसका पहले का मूल्य पूछ रहा है क्या था, ठीक है, यानी कि कितना था कि उस पर बारह परसेंट और पाँच परसेंट का सक्सेसिव Discount देने के बाद वो दो सौ नौ रुपये में बेचा गया। तो देखिए इस क्वेश्चन को आप अगर रेशियो से बनाएंगे तो बहुत आसान होगा, बाकी हम लोग फॉर्मूला से भी बनाकर देख लेंगे, वो थोड़ा सा लंबा होगा, पर देखिए मैं दोनों समझा देता हूँ। सबसे पहले रेशियो से समझने के लिए आपको पहले बारह परसेंट को मैं बार बार कहता हूँ, इसको ध्यान देना होगा, नहीं समझ में आए तो हमेशा आप बारह बटा सौ किए, इसको काट छाँट किए तो चार तीन बारह और चार से पच्चीस पर में कटा, क्या आ गया बाबू तीन बट्टा पच्चीस। ये डायरेक्ट आपको ध्यान रहेगा, अच्छी बात है, नहीं ध्यान रहा यहाँ से गुजर सकते हैं, पर ध्यान रहना चाहिए, ये बात ध्यान रखिए <laughs> ये ध्यान रहना चाहिए, इस बात को आप ध्यान रखिए, ठीक है। पाँच परसेंट बराबर कितना हो गया, पाँच बट्टा सौ, यहाँ पे एक बट्टा, चलो कोई बात नहीं, तो ये हो गया एक बट्टा बीस, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, पाँच से बीस बार में कटा है। अच्छा, हम लोग क्या करते हैं, हम यहाँ पे एमपी लिखते हैं, यहाँ पे एसपी लिखते हैं, ये समझने के लिए, वहाँ पे लिखना उखना कुछ नहीं है, सीधे सॉल्व करना है, ठीक है। अब क्या बात है, पच्चीस रुपये की चीज पे तीन रुपये का Discount हुआ तो कितना मिलेगा, बाईस रुपये में। बिल्कुल सिंपल है। बीस रुपये की चीज़ पे एक रुपये का Discount होगा, बीस रुपये की चीज़ पे एक रुपये का Discount होगा तो उन्नीस रुपये में भी मिलेगा। ओके, ये निकल गया। ये दोनों Discount का ही तो परसेंट था, इसलिए हम लोग Discount निकाल लेते हैं। अच्छा, अब क्या है तो इसको हम लोग को कैलकुलेट करना होता है, यानी गुना करना होता है, लेकिन जो कटने वाला है उसे छांट देते हैं। तो ये देख रहे हैं कि दो से कटेगा, ये भी दो से कटेगा, ये दो से दस बार में कटेगा, ये दो से ग्यारह बार में कटेगा। यहाँ पे गुना किए तो दो सौ पचास आ गया, यहाँ पे गुना किए तो उन्नीस से कम उन्नीस और उन्नीस से कम उन्नीस एक, सॉरी उन्नीस से कम उन्नीस, उन्नीस से कम उन्नीस एक बीस, यानी दो सौ नौ। अब ये दो सौ नौ किसका वैल्यू है, तो दो सौ नौ। अब लीजिए यहाँ पे वस्तु का जो मूल्य दिया हुआ है वो खुद ही दो सौ नौ दिया था, मतलब दो सौ नौ पहले ही दिया हुआ है। तो पूछ रहे आपका अंकित मूल्य क्या होगा, इसमें तो किसी चीज़ से गुना भाग करने की भी जरूरत नहीं हुई। दो सौ नौ दिया हुआ है और दो सौ पचास इसका, दो सौ पचास, दो सौ पचास इसका अंकित मूल्य पहले ही मार्क प्राइस दिया हुआ है, यानी कि जब सेलिंग प्राइस दो सौ नौ है, जब सेलिंग प्राइस इसका दो सौ नौ है तो इसका मार्क प्राइस कितना है, दो सौ पचास। ओके, तो इस हिसाब से आप देखें आपका ये आंसर हो गया, ऑप्शन डी आपका हो गया। अब बात है कि इस हिसाब से तो हम लोग, मतलब यहाँ से तो क्लियर दिख रहा है, आंसर डायरेक्ट आ गया, किसी से गुना भाग करने का जरूरत नहीं पड़ा। और अगर गुना भाग के हिसाब से समझना चाहते हैं तो हम क्या करते हैं, पहले लिखते हैं वो दो सौ नौ किसका वैल्यू है, तो वो दो सौ नौ इस दो सौ नौ का वैल्यू है, तो इससे भाग कीजिए। हमें किसका निकालना है तो इसका निकालना होता है तो इससे गुना कीजिए और कटा लीजिए एक बार में, फिर वापस वहीं पर पहुंच गए। तो खैर यहाँ पे तो वो करने का जरूरत ही नहीं था। अब इसको हम लोग किसी के बच्चे के मन में है कि सर वो जो बताए थे successive formula x plus y minus x into y by hundred, उस पर नहीं होगा क्या? बिल्कुल हो सकता है। देखिए फॉर्मूला के हिसाब से क्या हो गया, तो बारह प्लस पाँच माइनस बारह गुणे पाँच बट्टा सौ हो गया। यहाँ पे हम जानते हैं पाँच से कटा दिए बीस बार में, ये कटा चार तीन बारह, चार पच्चे बीस, ये हो गया बारह पाँच सत्रह माइनस पाँच जीरो पॉइंट सिक्स, यानी तीन बटा पाँच क्या हो गया जीरो दशमलव छः। इसको जब कैलकुलेट किए तो ये कितना हो जाएगा सोलह दशमलव चार हो जाएगा। ओके, सोलह दशमलव चार हो गया। अब हमें इतना परसेंट का छूट हो गया। अब ये सवाल आपका पीछे की तरफ बन गया। अभी भी जो पीछे किए हैं कि किसी वस्तु पे सोलह दशमलव चार परसेंट का बट्टा है, यानी कि सोलह दशमलव चार परसेंट का छूट है, Discount है, तो उसका जो बेचा गया दो सौ नौ रुपये में बचे गए, यानी कि सोलह दशमलव चार परसेंट के छूट के बाद उस वस्तु को दो सौ नौ रुपये में बेचा गया है। तो हम लोग इसमें क्या करते हैं, हमेशा इसको हंड्रेड से माइनस कर लेते हैं, जैसे पीछे ट्वेंटी परसेंट वाला था, एटी परसेंट वो सब किए थे ना, ध्यान होगा आपको।
तो हंड्रेड में से जब इसको माइनस कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, हंड्रेड में से माइनस कर दीजिए तो सिक्सटीन पॉइंट फोर को हंड्रेड में से माइनस, तो यानी eighty three point six percent ना, eighty three point six percent का वैल्यू हो जाएगा। तो अब देखिए ये जो वैल्यू है दो सौ नौ किसका वैल्यू है, तो eighty three point six percent का वैल्यू है। हमें किसका निकालना है, हंड्रेड का निकालना है। ये वाला तरीका सिंपल हो गया, मतलब आपको लिखने का जरूरत नहीं है। Eighty three point six percent का वैल्यू ये इतना लिखने का क्या जरूरत है। तो अब इसको कैलकुलेट करने के लिए एक और काम करिए, डेसिमल पहले साइड का दो नौ हो गया, यहाँ पे आठ सौ छत्तीस हो गया, और गुणे ये दशमलव हटाने के लिए ऊपर एक और जीरो बढ़ाना होगा तो एक और जीरो बढ़ा दिए। अब इसको देखें कटाने के लिए तो चार बार में कैंसिल हो रहा है, नौ चौके छत्तीस और चार दूना, ठीक है। और चार से ये कितने बार में कटा, तो ये दो सौ पचास बार में कट गया। फिर से वापस हम लोग कहाँ चले आए, देखिए दो सौ पचास रुपये पे, यानी कि ऑप्शन डी आपका इस हिसाब से भी राइट आंसर। तो देखिए बात क्या है कि आपको क्वेश्चन देखकर ये डिसाइड करना है कि कब किस मेथड पे हम काम करें। ऐसे तो इसको देखा जाए तो एक और तरीका से किया जा सकता है, वो जो मैंने शुरू में चार तरीके बताए थे उसमें से एक और अप्लाई किया जा सकता है, वो जो दो हज़ार वाला मैं बताया था गुणा अस्सी बट्टा सौ और नब्बे इस सब तरह करके, तो उस तरह से इस पर भी किया जा सकता है। लेकिन ये दो सौ नौ ऊपर नहीं जाएगा, ये पलट जाएगा, बस ये ध्यान देना होगा। खैर उतना कंफ्यूजन कंफ्यूज मत होइए, बस इतना ध्यान रखिए कि आपको क्वेश्चन पे सेलेक्ट करने होंगे कि कब कौन आसान होगा। जैसे इस क्वेश्चन के लिए ये परफेक्ट था, था अगर कोई ये परफेक्ट था, अगर ऐसे कोई जा रहा है तो अपना टाइम वेस्ट कर रहा है। तो क्वेश्चनों को पकड़ना है। हालांकि रेशियो मेथड को तो आपको एकदम कमांड ही रखना है। अभी तो कुछ बहुत ईजी ईजी आए हैं, अभी वो जब आपको पूर्णांक में आएंगे ना तो दिक्कत होगा। तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन जब आ गया उस समय आपको तो ये वही वाला काम आने वाला है, ये सब काम नहीं आएंगे। तो उस पर आप प्रैक्टिस कीजिएगा, इसको आप नोट डाउन कर लिए होंगे, मैं वैसे भी साइड था तो आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हैं। अब आपको मुझे लगता है कि चीज़ें समझ में आ गई होंगी। इस वीडियो में हम लोग इतना ही रहने देंगे। आप एक काम करें कि थोड़ा सा और अधिक से अधिक लोगों को जोड़े अपने माध्यम से, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पे, इंस्टा पे, आप जो भी चलाते हैं थोड़ा शेयर कीजिए इसको, ताकि और बच्चे ऐड हो और मुझे भी और वीडियो अधिक से अधिक बनाने में थोड़ा सा मोटिवेशन मिलते रहे। बाकी कोई दिक्कत हो नीचे कमेंट कीजिए, अच्छे से समझ में आया हो तो भी बताते चलिए, ताकि मुझे लगे कि हाँ और कैसे चलते रहना है। इतना बेसिक से चलने में ठीक है और थोड़ा सा भागा जाए ऊपर या और नीचे से चलना है, जो भी है बताइए। मिलते हैं हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।